पूर्वी दिल्ली के पटपड़गंज इंडस्ट्रियल एरिया थाना के पुलिस ने आर्म्स रैकेट के सरगना को UP के Sultanpur से गिरफ्तार किया है। पूर्वी दिल्ली की डीसीपी प्रियंका कश्यप ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी UP के जौनपुर का निवासी है जिसका नाम शुभम सिंह है। डीसीपी प्रियंका कश्यप ने आगे बताया कि पटपड़गंज इंडस्ट्रियल एरिया थाना के पुलिस पिछले दिनों आनंद विहार इलाके से दो हज़ार दो सौ इक्यावन जिंदा कारतूस बरामद कर छह आरोपियों को गिरफ्तार किया था। इस गैंग के सरगना गोला बारूद की अवैध आपूर्ति के स्रोत और रिसीवर दोनों का पता लगाने के लिए मधु विहार के सीपी नीरव पटेल और पटपड़गंज इंडस्ट्रियल एरिया थाने के एसएचओ के नेतृत्व में अलग अलग टीमें बनाई गई। इस टीम ने पकड़े गए आरोपियों के सभी मोबाइल नंबरों और उनके कनेक्टिंग नंबरों के सीडीआर और आईपीडीआर का जांच किया गया। हजारों आईपीडीआर और सीडीआर जांच करने के बाद UP के Sultanpur से गैंग के सरगना शुभम सिंह को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने शुभम सिंह से पूछताछ किया, जिसके बाद शुभम सिंह ने पुलिस को बताया कि जब वह सत्रह साल का था तब उसे जौनपुर जिले के सरपाठा थाना क्षेत्र में हत्या के कोशिश में पकड़ा गया था। जब वह बाहर आया तो वह हथियार तस्करी करने वाले के संपर्क में आया और देशी हथियार और गोला बारूद की तस्करी शुरू कर दिया। बाद में वह बिहार के भोजपुर, आरा जिला में रेत माफियाओं के संपर्क में आया। उन्होंने बताया कि सोन नदी में रेत खनन के लिए रेत माफिया को सरकार से खनन टेंडर मिलता है, लेकिन वे अक्सर अपने आवंटित क्षेत्र की सीमा पार कर जाते थे। अवैध रेत खनन में कई रेत माफिया शामिल हैं, इसलिए वे अक्सर दूसरों पर अपना दबदबा दिखलाया करते हैं। इस दौरान उनके बीच क्रॉस फायरिंग होती है। इस प्रकार उन्हें दूसरे ग्रुप के लोगों को डराने धमकाने के लिए बड़ी तादाद में गोला बारूद की जरूरत पड़ती है। इसके बाद में वह मेरठ के निवासी अनिल बालियान के संपर्क में आया, जो पहले से ही जिंदा कारतूसों की अवैध तस्करी में शामिल था। अनिल बालियान ने आगे शुभम को परीक्षित नेगी से मिलवाया और इस तरह बिहार के भोजपुर, आरा में रेत माफियाओं को देहरादून से कारतूसों की अवैध तस्करी का गठजोड़ शुरू हुआ। मार्च 2022 के महीने में अनिल बालियान को मेरठ में हत्या की कोशिश में पुलिस ने गिरफ्तार किया था। अब अनिल बालियान मेरठ जेल में बंद है, लेकिन जेल में भी सांठगांठ जारी रही। वहीं दूसरी ओर राशिद उर्फ लल्लन, अजमल और अहमद देहरादून उत्तराखंड से दिल्ली होते हुए गोला बारूद ले जाने के लिए काम करते थे और ये सब अवैध सामग्री शुभम या उसके साथियों को सौंपते थे। पुलिस की पूछताछ में पता चला है कि चार से पांच बार ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनमें सांठगांठ से हजारों जिंदा कारतूस की आपूर्ति की गई है। पुलिस की लगातार पूछताछ में यह भी पता चला कि आरोपियों ने जिंदा कारतूसों के अलावा बिहार में रेत माफियाओं को राइफलों की सप्लाई भी की थी। शुभम ने बारहवीं तक की पढ़ाई की है। इससे पहले वह उत्तर प्रदेश के मेरठ में आर्म्स एक्ट के एक मामले में गिरफ्तार हो चुका है। दिल्ली से न्यूज चैनल Suraj Ki Roshni के लिए रिजवान खान के साथ एनएम फरीदी की रिपोर्ट।